नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube परिवार में और मैं दीनदयाल ramawat चैनल DD RAMAWAT से आपके लिए हर रोज लेके आता हूं पशुओं से जुड़ी कोई ना कोई जानकारी, किसी ना किसी समस्या के समाधान, कोई ना कोई बीमारी के इलाज, उपचार, रखरखाव, घरेलू उपचार, देसी इलाज, सारा सब कुछ, लक्षण, कारण, सब कुछ आपके लिए लेके आते हैं। उसी प्रकार से साथियों, आज इस वीडियो में मैं एक बहुत ही अहम जानकारी आपको देने वाला हूं, वो है भैंस के पेट दर्द के बारे में। जैसा कि आपने टाइटल में पढ़ा ही है, भैंसों में जो पेट दर्द होता है ना साथियों, कई बार अगर रात के समय भैंस को पेट दर्द होने लग गया और पशु चिकित्सक की मान लो सुविधा नजदीक में नहीं है तो आपको बहुत ज्यादा परेशानी उठानी पड़ सकती है, भैंस की जान पे भी बन आ सकती है। तो आपको पेट दर्द का जो देसी इलाज है वो आना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो साथियों, आज इस वीडियो में पेट दर्द से जुड़ी हुई सभी जानकारी मैं आपके लिए लेके आया हूं, तो आइए वीडियो शुरू करते हैं।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और पास में जो बेल वाला बटन है उसे दबाना ना भूलें।
साथियों, भैंसों में जब पेट दर्द होता है तो हमें पता कैसे चलेगा? तो उसके लिए अधिकतर जो भैंस में पेट दर्द होता है वो थोड़ा कम होता है, तो वो पीछे वाले पैर है वो पशु बार बार पटकता है, इधर उधर इधर उधर होता है, बार बार उठता बैठता है, तो हमें अंदाजा लगाना होता है कि उसका पेट दर्द कर रहा है। इसके अलावा साथियों, कई बार पेट दर्द जब ज्यादा होता है तो भैंस नीचे गिर जाती है और पैर पटकने लग जाती है, वापस खड़ी होती है, थोड़ी देर बाद वापस नीचे गिरती है, वापस पैर पटकने लग जाती है। तो ऐसी अगर लक्षण हमारी भैंस दिखा रही है तो इसका मतलब हमारी भैंस को पेट दर्द है। साथियों, ये सभी लक्षण अगर भैंस दिखाए तो आप दो बातें पता कीजिए। पहली बात आप ये पता कीजिए कि आपकी भैंस ने दिन में गोबर किया था या नहीं किया था, पेशाब किया था या नहीं किया था, और आपकी भैंस को आफरा है या नहीं है। यानी पहला काम आप गोबर और पेशाब चेक कर लें, दूसरा आप आफरा चेक कर लें, यानी कि जो लेफ्ट साइड है, बाईं साइड, उससे जो रूमन है वो फूला हुआ तो नहीं है, यानी गैस तो नहीं भरी हुई है। अगर गैस भरी हुई है तो हमें आफरे का अलग से इलाज करना पड़ेगा, जिसके लिए मैंने अलग से वीडियो बनाया है जो अभी आपको एंड स्क्रीन पे मिल जाएगा, आप आराम से देख सकते हैं। और उसमें जो इलाज बताया हुआ है, अगर आफरे की वजह से पेट दर्द है तो आप वो इलाज करें, उससे तुरंत आराम मिल जाएगा। इसके अलावा अगर गोबर नहीं किया है पशु ने और उसका पेट दर्द है तो हमें कब्जी का इलाज करना पड़ेगा, वो भी हमने वीडियो बना रखा है जो आपको मिल जाएगा। इसके अलावा साथियों, अगर पेशाब नहीं किया है टॉयलेट हमारी भैंस ने नहीं किया है पूरे दिन में तो उसका भी आप पता करें। उसके लिए भी मैंने अलग से वीडियो बनाया है, वो आप देख सकते हैं। यानी ये जो इलाज है हमें सिम्टम देख के करना पड़ेगा। इसके अलावा साथियों, गोबर भी कर रही है, पेशाब भी कर रही है, आफरा भी नहीं है, इसके बावजूद पेट दर्द हो रहा है, तो जो मैं आपको नुस्खा बताने जा रहा हूं वो आप नुस्खा इस्तेमाल कीजिए, बिल्कुल हमारी भैंस को आराम मिल जाएगा। साथियों, हमें जब पेट दर्द का पता चल जाए तो हमारी भैंस को तुरंत हमें दवाई देना है। और घरेलू दवाई जो हमारे घर में उपलब्ध है उनमें चार चीजें हैं। पहली जो चीज है वो है अदरक, जो हमें 25 ग्राम लेनी है। दूसरी चीज है साथियों अजवाइन, जो भी हमें 25 ग्राम लेनी है। तीसरी चीज है काला नमक, जो हमें 50 ग्राम लेना है। और चौथी जो चीज है वो है मीठा सोडा, वो भी हमें 50 ग्राम लेना है। साथियों, इन चारों को हम अच्छी तरह से मिक्सअप कर लेंगे, हमाम दस्ते में कूट लेंगे। कूटने के बाद गुड़ में थोड़ा गुड़ लें, ज्यादा नहीं, थोड़े गुड़ में जितने में वो लड्डू बन सके, लड्डू बना करके, और जो मैंने खिलाने का तरीका बताया था भैंस को दवा खिलाने का, वो तरीका भी अभी एंड स्क्रीन में है, आप देख लेना। तो उस तरीके से आप छोटी-छोटी गोलियां बना करके अपने पशु को खिला सकते हैं, क्योंकि नाल वगैरह भैंस को देना थोड़ा मुश्किल रहता है, तो आप आराम से ये गोलियां बना करके खिला सकते हैं। और आप अगर ये खिला देंगे तो विद इन वन आवर, यानी ये ज्यादातर आधे घंटे में ही तुरंत आराम मिल जाएगा। और कई बार साथियों पेट में जब कीटाणु होते हैं या कोई प्रकार की दूसरी समस्या होती है तो उसमें केरोसिन भी फायदा कर जाता है, यानी आप केरोसिन भी नाक पे लगा दें। इस नुस्खे के साथ में साथियों एक बात आपको और ध्यान में देने की है, और वो बात यह है कि आपकी भैंस गाभिन है या नहीं है। अगर गाभिन नहीं है और पेट दर्द कर रहा है तो हमारा ये नुस्खा जो है रामबाण है, आप इस्तेमाल करें। और अगर गाभिन है और पेट दर्द कर रहा है तो इस नुस्खे को इस्तेमाल करने से पहले हमें अपनी भैंस को दूध और घी देना है। घी साथियों अगर वनस्पति घी है तो आप वनस्पति घी ले सकते हैं, या फिर गाय या भैंस का भी एक पाव आप घी लें और एक लीटर दूध ले लें। गाय के लिए भैंस का अच्छा रहता है, भैंस के लिए गाय का अच्छा रहता है। उसके बावजूद जो भी हमें तुरंत मिल जाए, चाहे बकरी का ही हो, तुरंत मिल जाए, वो दूध ला करके हमें घी में मिला करके देना है। साथियों अगर डिलीवरी टाइम नजदीक है, मान लो कि साढ़े नौ महीने हो गए हैं, पंद्रह या बीस दिन ही बाकी है, तो उस स्थिति में आप घी की जगह तेल भी ले सकते हैं। और तेल में साथियों तिल्ली का तेल आप लें, तिल का तेल सभी घरों में मिलता है, तो एक पाव तिल का तेल और एक लीटर दूध किसी भी प्रकार से हमारी भैंस को दे दें।
अगर पी ले तो अच्छी बात है, नहीं तो हमें जबरदस्ती देना ही होगा, क्योंकि ये देने से गाभिन पशु के लिए बहुत जल्दी आराम मिलता है। अगर पशु गाभिन नहीं है तो हमने जो पहला अजवाइन वाला जो फॉर्मूला बताया था वो आप आसानी से दे सकते हैं, ताकि आपकी भैंस को तुरंत आराम मिल जाए। साथियों, पेट दर्द में कई बार आंटे आ जाते हैं, जैसे आंत में आंटे आ गए हैं, या फिर कई बार ये होता है कि कोई फॉरेन बॉडी, लोहे की कोई चीज, चप्पल, जूता, कुछ भी पशु खा लेता है, हमारी भैंस खा लेती है, और वो जब अंदर चला जाता है तो उसकी वजह से पेट दर्द होने लग जाता है। वो पेट दर्द इन नुस्खों नुस्खे जो है हमारे, इनसे नहीं रुकेगा। उसके लिए हमें नजदीकी पशु चिकित्सक से जल्द से जल्द सलाह लेनी होगी। हालांकि फॉरेन बॉडी का ट्रीटमेंट बहुत ही मुश्किल होता है, फिर भी पशु चिकित्सक की हम सलाह लेंगे तो वो इलाज जरूर करेंगे। कई बार साथियों गाभिन भैंस में पेट दर्द का एक कारण और भी होता है, और वो होता है बच्चेदानी में आंटे आ जाना। यानी कई बार बच्चेदानी घूम जाती है पूरी, और उसका जो मुंह है जिसको हम सर्विक्स बोलते हैं, उस सर्विक्स में फोल्ड आ जाता है, यानी एक ट्विस्टिंग हो जाती है, तो उसकी वजह से भी पेट दर्द होता है। तो ये हमारा जब फॉर्मूला आप इस्तेमाल करें और आराम ना मिले तो आप जल्द से जल्द नजदीकी पशु चिकित्सक से संपर्क करें। वो हमारी गाभिन भैंस को चेक करेंगे कि कहीं पे ट्विस्टिंग तो नहीं है। अगर ट्विस्टिंग हुई है तो वो अपने हिसाब से इलाज करेंगे और आपकी भैंस को तुरंत आराम। जो भाई पहली बार हमारा ये वीडियो देख रहे हैं या हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो वो नीचे जो लाल रंग का सब्सक्राइब वाला बटन है उसे जरूर दबा दें, क्योंकि इसी प्रकार की जानकारियां हम अपने चैनल पे लगातार लेके आते रहते हैं और नई नई जानकारियां और उपयोगी जानकारियां जो पशुपालक भाइयों के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद होती है वो हम आप तक लेके आते रहते हैं। तो साथियों सब्सक्राइब जरूर कर लें। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक भी जरूर कर लें, क्योंकि इस वीडियो में मैंने जो आपको जानकारी दी है वो जानकारी हमारी भैंसें हैं उनके लिए बहुत ज्यादा उपयोगी है। क्योंकि अधिकतर क्या है, रात को पेट दर्द होने लग जाता है, पशु चिकित्सक की नजदीकी सेवाएं नहीं है, तो आपको खुद को ही कुछ ना कुछ इलाज करना होता है। तो उस स्थिति में आप मेरा ये जो वीडियो है वो जरूर देखें और देख करके और इसमें जो बताया हुआ इलाज करें। मुझे उम्मीद है कि आपके पशु को, आपकी भैंस को तुरंत आराम मिलेगा। तो साथियों आज के लिए बस इतना ही। अलग वीडियो में अलग दिन हम आपसे वापस मिलेंगे, यानी नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।